ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर भारत में तापमान का पारा आसमान छू रहा है। घर के बाहर चल रही लू और शरीर की त्वचा जला देने वाली गर्मी से बचने के लिए घर से कम ही निकलें। सूरज की तपिश और लू से अगर भी आप परेशान हैं तो डॉक्टर के अलावा आप ज्योतिष का भी सहारा ले सकते हैं। देखिए रिपोर्ट।
आसमान छूते पारे में लू और त्वचा की जलन से बचने के लिए एस्ट्रोलॉजर्स ने एक नया उपाय खोजा है। एस्ट्रो फंडे के मुताबिक अगर आप अपनी राशि के स्वामी ग्रह के अनुसार ठंडा पेय पदार्थ पीते हैं तो गर्मी आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकती। गर्मी से बचने के लिए यूं तो आपने तमाम तरह के पेय पदार्थ ट्राई किए होंगे, लेकिन ज्योतिषियों की माने तो एस्ट्रो ड्रिंक आपको ज्यादा राहत देगी। जानकारों का कहना है कि चंद्रमा शीतलता और जल का ग्रह है, जबकि बुध त्वचा का। सूर्य के प्रभाव के चलते अगर अलग अलग राशि से जुड़ा इंसान अपनी राशि के अनुसार समायोजित करने वाले शरबत या ठंडा पेय पीता है तो उसे गर्मी भी कम लगती है और उसे लू वगैरह से भी बचाव हो जाता है। मेष राशि वालों को घर से निकलने से पहले तरबूज का सेवन करना चाहिए। वृष राशि वालों को नींबू शिकंजी का सेवन करना चाहिए। अगर आपकी राशि मिथुन है तो आपको पुदीना राहत पहुंचाएगा। कर्क राशि वालों को नारियल का पानी पीना चाहिए। सिंह राशि वालों को गाजर और संतरे का शरबत राहत पहुंचाता है। कन्या राशि वालों को खीरा ककड़ी ज्यादा खाना चाहिए। तुला राशि वालों को नींबू शिकंजी या केले का शेक पीना चाहिए। वृश्चिक राशि वालों को गन्ने का रस राहत देता है। धनु राशि वालों को गन्ने या बेल का रस राहत देता है। मकर राशि वालों को काले अंगूर का शरबत पीना चाहिए। कुंभ राशि वालों को फालसे और जामुन का रस पीना चाहिए। मीन राशि वालों को मैंगो शेक पीने से राहत मिलती है।
एस्ट्रो ड्रिंक गर्मी से तो बचाता ही है, रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास करता है। जैसे प्रत्येक जो एक पेय पदार्थ है, जूस है, उसका संबंध किसी ना किसी ग्रह से है। जैसे मंगल का संबंध मेष और वृश्चिक राशि से है, तो मेष और वृश्चिक राशि वाले अगर तरबूजे का जूस, अनार का जूस, सेब का जूस, लाल जूस का सेवन करेंगे तो न केवल उनको गर्मी से राहत मिलेगी, गर्मी में होने वाली बीमारियों से भी बचाव होगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास होगा। इस प्रकार वृष और तुला राशि अगर नींबू का सेवन करेंगे, नींबू के जूस का सेवन करेंगे, सफ़ेद चीज़ों का सेवन करेंगे, लस्सी का सेवन करेंगे तो उनको विशेष लाभ होगा।
ज्योतिष के जानकार यह भी मानते हैं कि अगर आपको अपनी राशि का पता नहीं है तो आप जलीय तत्व वाले फलों जैसे खीरा, ककड़ी, तरबूज आदि का सेवन कर सकते हैं। एस्ट्रो ड्रिंक का लाभ उठाने के लिए अब शहरवासी भी आ रहे हैं और उनको अपनी राशि के अनुसार ड्रिंक पीने से राहत मिल रही है।
पहले हम लोग कोई भी ड्रिंक ले लेते थे, घर में घुसे, गर्मी लगी है, कुछ भी पी लिया, उससे उतना सुकून नहीं मिल पाता था। जब से हम ग्रह नक्षत्रम ज्योतिष शोध संस्थान से जुड़े हैं और आशुतोष वार्ष्णेय जी के सानिध्य में पता लगा कि एस्ट्रो ड्रिंक नाम की भी कोई चीज़ है, यानी कि हम राशि के अनुसार भी एक ड्रिंक पेय पदार्थ कोई पी सकते हैं जिससे हमारा लाभ होता है। और जब से मैंने ये शुरू किया है एस्ट्रो ड्रिंक, पूरा अब पूरी गर्मियों में अपनी ही जो राशि के अनुसार और अपने पूरे परिवार को राशि के अनुसार ही ड्रिंक पिलाती हूँ, जिसकी वजह से सबकी सेहत भी अच्छी हो रही है।
मैं 2-3 बार से आई थी और ये पिया तो मुझे अच्छा लगा और पीने से मेरी गर्मी भी दूर हो गई, थकान भी दूर हो गई और मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैं यहाँ बार बार आ रही हूँ।
पी रही हैं
हाँ, मैं राशि के अनुसार ही पी रही हूँ तो मुझे फायदा भी हो रहा है और मेरी राशि भी ठीक चल रही है, मैं हष्ट पुष्ट भी हो रही हूँ।
जी, और गर्मी नहीं मिल रही है।
नहीं, गर्मी से राहत मिल रही है ना मुझे।
सूरज की तपिश और उमस भरी गर्मी से अगर आप परेशान हैं और आप डॉक्टर्स के पास जा रहे हैं तो अब आप ज्योतिष के पास भी जा सकते हैं। प्रयागराज में ज्योतिष के जानकार एक खास तरीके के एस्ट्रो ड्रिंक्स यहाँ पर रखे हुए हैं, आप देख सकते हैं, इन्होंने इजाद किया है। और ये खास तरीके के हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि 12 राशियों के अनुसार ये एस्ट्रो ड्रिंक्स हैं। अगर आप देख सकते हैं ये मीन राशि का ये एस्ट्रो ड्रिंक है जो बेल का शरबत है, और आप देख सकते हैं कि कर्क राशि का ये सफेद एस्ट्रो ड्रिंक है। ऐसे ही हर अलग अलग राशियों के ये एस्ट्रो ड्रिंक हैं। और ज्योतिष के जानकार कहते हैं कि जो भी व्यक्ति अपनी राशि के अनुसार एस्ट्रो ड्रिंक का सेवन करता है तो उसको उमस भरी गर्मी से राहत मिलती है, या कहें कि गर्मी से राहत मिलती है। और अब ये काफी लोकप्रिय हो गए हैं प्रयागराज में। आशुतोष वार्ष्णेय जी के द्वारा ये एस्ट्रो ड्रिंक निकाले गए हैं और अब इनके यहाँ पर लोगों की भीड़ भी नजर आ रही है और काफी संख्या में यहाँ पर लोग आ रहे हैं और अपने एस्ट्रो या कहें कि राशि के मुताबिक ऐसे ड्रिंक्स का सेवन भी कर रहे हैं। हालांकि गर्मी बहुत ज्यादा है और अगर आप एस्ट्रो ड्रिंक्स का सेवन करेंगे तो इनका दावा है कि गर्मी कम होगी और लू हो।